इसी में सलवार भी दिया है और इसके नाप का बनाना है और इसके नाप का बनाना है आपे रखना है जिना देखना कितना आ रहा है सीना यहां पर मुझे 22 इंच करना है किसे खायर यह गिंच आपे मुझे धृलब नाना है कमर है यहां पर 19 इंच आहिप चेक कर लेना है संब्सक्राइव को सब्सक्राइवति क्या लावर करना है अब इसको मैं पहले मेल कपड़ा और यह असकर पहले पर कटिंग करना है अब यहां से इसको पहले आगे आले पार्ट की कटिंग करना है अब यहां पहले आगे आले पार्ट की कटिंग करना है अब अस्तर को मैं लेनी हूं अब इसको यहां पर डबल फोल्ड में कर देना है डबल फोल्ड में करना है अब इसकी चौड़ाई बेग बाचे कर लेना कितना है अब यहां पर चौड़ाई के तेरा इंच है थोड़ा सब यहां पर करती हूं साड़े तेरा इंच इसकी चौड़ाई अब यहां से बिल्कुल बराबर कपड़े कर लेना है बिल्कुल कपड़े को बराबर कर लेना है अब यहां पर यहां पर गले की चौड़ाई जो मैं यहां पर ले रहा है हूं ठाए इंच है गले की लंबाई साथ इंच है अब यहां पर गले की लंबाई मैं ले रहा हूं साथ इंच है अब यहां पर टूटल तीरा मैं ले रहा हूं साड़े छोई इंच है हार्मोल मैं यहां पर ले रहा हूं साथ इंच के अब गलाब अकरम पर बनागी सीना यहां पर है बाईस इंच का तो यहां पर मैं ले रहा हूं डबल में इगारा इंच अब 11 इंच पर मार्का कर देना है अब यहां से मैं ले रही हूं तमर के लिए 13,5 इंच और 20 इंच पर लगाना है तोटल कमीच की लंबाई यहां पर 38 इंच मैं टायर करूंगी तेहां पर मार्का कर दे रही हूं अनीचे का घेरा मैं ले रही हूं यहां पर 20 इंच का 10 इंच मार्का कर रही हूं अब यहां कमर मैं ले रही हूं यहां पर 19 इंच का है कमर तेहां पर ले रही हूं सारे 9 इंच अब इसको भी सीधा मार्का कर देना है हिप यहां पे 22 इंच है तो यहां भी मैं ले रहे हैं 11 इंच इसको भी सीधा मार्का कर देना है और आधा इंच फरंट में लेना है और यहां पे हर्मुल की गुलाई बना देना है और अंदर पूर्शाई की बना देना है है श् 195Ayद euro 30 वेना है और इसको यहां पर रखना है और यहां से इसको मिला देना है और दूसरे साइड़ मारका कर देना है अब इसको में कर देना है की ज़ черta अब इसको भी सीधा यहां पर मारका कर देना है की और इसको यहां पर फोल्ड के लिए दो-दो इंची स्टरा और यहां पर मैं भी से बनाऊंगी बकरम पर अब इसको जैसे मारका लगा इसे इसको कटिंग करके निकाल देना है आगे वाले पाट की इसको कटिंग कर लेना है अब इसको कटिंग कर लेना है अब इसको साइल में करना पारट को even करनी एक अब यह द्रीन का लेना है अब यह पने ले देख लेना है प्लोक करना है और अगे वाल इस को oui है इसको उपर इसको विछारा देना बराबर से सेंटर से सेंटर मिला देना अध्यारी को कनी ज़िह कर लेना है कि भी प्लाबर का रहना चाहिए कम ज्यादा नई राना अब इसको बिर रखना है ह। और यहां पेशी अलेपार्ट को कमें निकाल देना है। अब यहां पे पीछ वाले पार्ट को भी कटिंग कर ले रहे हूं आप इसको साथ में करना है अब इसको साथ में करना है और इसको लेना है में कपड़े को आयां पर इसको अब बिच्छा देना है मेन कपड़े को हैं पर डबल फोल्ड में ले लेना है इसको दिल्सकुत बराबर से यहां पर डबल फोल्ड में रखना है अब अस्तर को मैं रखने हूँ मेन पाट पे मेन कपड़े पे रखने हूँ अब इसको अस्तर को रखना है और इसको भी काटिंग करके निकाल देना है फिल्कुल बराबर से कल लेना है और यहां पर मेन कपड़े को भी काटिंग करके निकाल देना है काफ़ें कुरसरल भी कटिंग करनें कि निकालेंट नेंगे जाए availability के अब इसको सहाइड में करदेंगे भी कह एचिपकर बाद करदें увид बिल्कुल बराबर से इसको डावल कोल में कल लेना है तो पीछे वाले पार्ट को में डावल कोल में कर ले कुछांग सब्सक्राइब कि बीलोना सबसे लिवाल बावं गल पार्न कुंत लिए ऐहां पे हमीं उनल की सब्सक्राख से हमें लिए कफे रख विए हमाले बीड़ बर्द बर में फ़डू यहते हैं इहांट पर पृस और बटेंग उस्ते हमाइं यहां पर इसको पीछे वाले पाट को बिल्कोल बराबर से बिच्छा देना डबल फोल्ड में और आगे वाले पाट को इसको पर राख देना है यहां पर मैं रखती हूं, अब इसको भी कटिंग कर लेना पीछे वाले पाट को भी, यहां पर, अब यहां पर हर्मॉल की गुलाई को भी कटिंग करके निकाल देना है, अब यहां पर हर्मॉल की गुलाई को भी कटिंग करके निकाल देना है, अब यहाँ प्रॉट को भी कटिंग करके निकाल देना है अब इसाइण में कर देना है अब पीछे ब्रॉटकी भी कटिंग हो गई है अब एक्षुड का सीना पर लगा देना है जारू प्रॉट को कि पकड़ लेना है याँ पर लगा देना है कि एक हुद की घुता ही पर लगाना है और यहां पर हर्मोर्टी करना है अब इसको कटिंग रेना है अब इसको में साइड में ने कर दे रही हूं ऐगा है इसको डौबल में बिचा देना है यहां पर दबल करना है कपड़ा बोड़ पतला है यहां बिल्गूटु चार फॉल्स में इसको बराबर से कर लेना है इस बिगा पर यहां पर पर मारका करना है अब यहां से मैं ले रही है अब तीन इंचे लेना है अब इसको भी सीधा मार्का कर देना है और यहां पर ह्णिल की घुलाई मेरे मेज़रन के 10 इंच पर मार्का कर देना है अब ले रहे हूं आठ इंचे आप एके डिृ अब यहां से के आख से करना है एब बिभाए। यहां पर हर्मुल की गुलाई बना देना है और यहां पर इसको कटिंग करके निकाल देना है यहां पर बिल्कुल बराबर से कल लेना है और यहां पर हर्मुल की गुलाई कटिंग करके निकाल देना है और यहां से इस्टर कपड़े को भी साइड से कटिंग करके निकाल देना है अब यहां पर इसको साइड में कटिंग और यहां पर जॉइंट लगाऊंगी यह जो बाचा हुआ कपड़ा है और यहां पर मैं पहले इसको यहां पर दो फोल्ड में करना है यहां पर मैं चार फोल्ड में इसको यहां पर रख रही हूँ अब बाची की लंबाई यहां पर मैं इसको जे करते हैं कितना है यहां पर आरा बाची की लंबाई अई इसको मैं यहां पर जॉइंट लगाँंगी फोक्त सब्सक्राइब करें kindru energy लागनतर्ण देख क्यू करें ईक dramas online it's बिद्ла भुबए यहां पर भाना यहां पे जो रगाना है उसका तक क्षोटा सा के आप असतर भी लगाना है। इसकों सार लेका मैं करना है कि आफीषयर की करती है से एक लिग Swagoda से vyoh babet को छौटा वेची सब्सक्रपा साब है। अब इसकी चोड़ाई यहां से देखना कितना है आरा 10 इंचे बाजू की लंबाई मैं ले रहे हूं ताड़े 6 इंचे अब इसको सीधा मारका करना है और यहां से उपर की अब इसमें गुलाई नहीं लेना क्योंगे यहां से रखना है अब यहां से हर्मल की गुलाई बना देना है अब इसको जैसे मारका लागा है ऐसे इसको कटिंग करके निकाल देना है छोटा समीं अब इसकी कटिंग हो गई है इसमें ज्वाइंट होगा जब इस टीच करने दिखाऊंगी अब आसे इसको सीधा करके कम इसकी कटिंग हो गई है फिरेंसे वीडियो पसंद आए तो सेला सिस्क्राइब जादिन कीजिए का मिलते हैं आप से दूसरे वीडियों तक तक कि